पी सांजा देख रहे दर्शकों दा स्वागत है मैं चरन जीत को और ते तुसी देख रहे हो एभी पी सांजा दा खास शो जिस दा नाम है चोणा दा चुला चौंका जेहा खास शो जिस देवेच ऐसी बीबियां दी जुबानी तो आनू दस देआ किने मसले की ने ओना दिया मुश्किला किनिया हल हो याने किने मसले अजीवी अदूरे ने असी मौझूदा अबोर विदान सबा हल के देवेच ते तो दी जेकर स्यासी तस्वीर तो आनू दस ये ता मौझूदा जड़े विदाएक ने ओ बीजेपी देने अरुननारंग अनोदा नाम है ते जदो 37 सी कॉंगरस सी ते ते बीजेपी दे विदाएक सन ते हून चों मेधान दे वेच सुनीर जाखर जो कॉंगरस दे गदावर नेता ने ओनन दे रिश्टेदार संदीब जाखर कॉंगरस देवलो चों मेधान दे वेचने ते अकाली दल दे वलो, डॉक्टर महिंदर, रिन्वा जड़े ने ओ चोन मैदान दे वेच ने ते थो आनू स्यासी तस्वीर दास देती है ते हुन मसले पुछ लने हा कि इस शेहर दे, इस हलके दे मसले कीने सबतो पहला कॉंग्रोस तो ही जानांगे कि उन्हाने जड़ा की केड़ा ऐसा मसला जड़ा लगदा है कि बीजेपी ने अजेवी हाल नहीं कीता जेकर था नू पुछिए कि केड़ा थो नू लगदा है मसला जड़ा जितक हाल होया नी इस हलके दा जड़ा करना चाहिए दा सी विदाय को हां जी बीजेपी दे मामले जड़े पिछले पांच साल पहले सी जड़े की अरुनारिंग जी सानो नी लगदा कि उन्हाने कदे भी कुछ करवाया है क्रोना काल दे विचो कदे नी मिरिज्जान दे कदे भी हाल संदीप जाखर जी बीना किसे मेले दे होम दे बावजूद भी हार एक के घर पे जाके उन्होंने आटा दाल स्कीम दिती सब नू ते सब दे हाल चाल पुछे सब नू दवाई पानी सब दे उन्होंने जो भी उनके जो थे इस लिए जो कुछ भी ऐसा है तो वो जिसने भी यह सब कुछ बोला है तो वो सब गलत है क्योंकि हम हमें कोई यह निया कि हम किसी के प्रती कुछ गलत बोलेंगे नहीं सचका साथ देंगे और सचाई ही जो यहां पर बोली जाएगी बीजेपी नोवे बोच लेने है कि इल्जाम ला रहे ने कि करोना काल दे दर्म्यान विदाय क्या जड़े लोकांच विचरे नहीं मैंडम साड़े विदाय कि जो है क्रोना काल चे सब जगा गए ने और मैं खुद भी जाके महिलावानूं हर एक इंदरा नगरी है नई अबादी है सखेरा बस्तिया बहुत सारी बस्तिया जो मैं खुद जाके गाम की तर नारंग साब ने खुद सानू मेला मोर्चा दी मीट सब्सक्राइब जो है मंडला ने और मैं भी जो है मंडला दी मिटिंग लई है कि असी कार कर जाना और सानू सी मेरे सोचल मीडिया ते देख सकने हो भारती तो ने पुछिए बीते पांच साल लां देवेच बीजेपी ने विदायक संजड़े उनने जिहां केड़ा काम कीता जिस दे आदार ते तुसी वोट मांग रहे हो जी मेरम साड़े विदायक जीने जो है पांच पीर दे अंदर जो है पानी दी बहुत बढ़ दिस मस्या सी उत्योंने टैंकी विगरा जो कह के ओ वी उते निर्मान किता और लोग बहुत खुशने और कॉंग्रेस पार्टी दा बहुत वड़ी जांग लड़ी और उन दे करके जो है उनने अस्टीय में सबनों मिले फिर उननों जो है असाड़े विदायक ने पानी दी जो है सुविदा उपलब्द करवाई जैसे कॉंग्रेस पार्टी अपना बोल रही है कि हमने यहां विकास की है और जाकर साब बोल रहे हैं कि अकाली की और बीजेपी की गठवंदन था उस टाइम और वो कह रहे हैं कि यहां पे बहुत विकास विदायक जी ने क्या किया है तो पहले बात तो मैं यह बता देती हूँ विदायक जी चाहे अकाली और बीजेपी के थे पर सरकार उपर कॉंग्रेस की थी और दूसरी बात अगर जाकर साब यह कहते हैं कि कॉंग्रेस ने यह सड़के बना के विकास किया है तो मैं इसे विकास नहीं मानती यह सडके भी अमरित योजना के तहट बादल सरकार जब MP एलेक्षनों में यहां से जीते थे उन्होंने सेंटर गर्मेंट का पैसा है यह जाखर साब ने कॉंग्रेश की तरफ से नहीं लगाया और दूसरी बात सडके आज भी मैं कहती हूँ आपको मैं वो वो एरिया दिखाना चाहूंगी जہां जहां कॉंग्रेश पार्टी को वोट नहीं मिलते इन्होंने सडके ही नहीं बनाई दूसरी बात रही पानी की पानी के जहां पे वाटर वक्स जहां पे डॉक्टर एक जगा एक जगा डॉक्ट साब ने वाटर वक्स शुरू भी कराया पर इन्होंने पीछे से सरकार जाकट साब का इतना प्रेशर होता है उपर कि इन्होंने वो वाटर वक्स चलने ही नहीं दि यहां पे कोई ने दर्ज करवाई जूटे पर्चे आप पूरे शहर में पता है गली-गली में चर्चा है हर बंदे पे पर्चा है जो जाकर साब के अंडर जो जितने पुलिस वाले हैं सब उनके अंडर चलते हैं कॉंग्रेस सरकार ने इतना प्रेशर दिया है अगर यह कहते हैं कि हमारे एमसी फिफ्टी में से 49 एमसी जीत गए हैं तो फिर यह इतना बोखला क्यों गए हैं फिर तो इनको इतनी बोखलाट की जरुरत ही नहीं है यह अराम से और मैं मैं पूछूंगी जितने एमसी हैं उनक को ने बिठाई उनके हस्बेंट्स हैंडल करते हैं हमारी एक ही लेडी वनी थी मदू जी जो एमसी हैं बट उनके पीछे से पेई नहीं आती इल्जाम तुसी वड़े ला रहे हो कि जड़े तक्का हुंदा है पर्चे दर्ज कीते जाने ने इंए इल्जाम लगा रहे ने हो असी ये पुछना चांदे हैं एथे जिनने बैठे हैं कि उनना ते पर्चा होया है जे होया है ता दसन जे नहीं होया ते असी इस मुद्धे ते ना ही गल करिये ता जाधा वदी है असी विकास दी गल करिये क्योंकि अगर किसी ते होया है ते कानून भी है तो उसी उत्थे ही है ते मैं अपनी पैनों याद कराना चाहनी है कि भी पिछले साला जो पिछले साला जो अबोहर शेर ने गंदगी देखी है नर्क पो गया है तो संदीब जाखर जी ने सानू निकाले है ते विकास दाही एक नमूना है संदीब जी बिना MLA हुए भी उनमें इतनी थी हिम्मत थी कि भी वो संदीब जी पैसा लेके आएं आया हैं हम उस चीज को इन थे पावर में होने के बावência कि इसका मतलब तो यह हैं कि यह देश के सर्विदान को देश के कानून को चैलेंज कर रहे हैं कि कानून भी एक्जिस्ट नहीं करता कि पर्चे कर रहे हैं और वह कानून मान रहें मतलब एक जगा यह बिना बेदभाव के अब और दो देगार्ट ने सब दुरुस्त ने बढ़िया ने पाइंट रहे गाएंजी शड़ा को टैम कर नौ मिन ने देविछ पहले और गणरस दी सरकार सब्सक्राइब करें कि जो इल्जाम जड़े लाए जा रहे नहीं बेवनियाद कह रहे ने पुछ रहे ने कि किनने लोग कांटे पर्चा दर्जुए है थे कुई यहां पे कम से कम आप खुयां सरवर लगता है यहां पे मैं कहती हूँ पूरे पञजाब में इतने पर्चे नहीं होぎे अगए जितने अब उर डिस्ट्रिक के अंदर अब उगए अब बहुर शहर के जितने पर्चे खुयां सरवर को उनसे पूछिये जाके वहाँ पे रजिस्टर भर चुके हैं 500, 500 पर चके अराब और मैं कहती हूँ ये कह रहे हैं विकास सुनील जाखट जी कहते हैं हमने 700 करोड लगा दिये संदीब जाखट जी कहते हैं हमने 480 करोड लगा दिये तो पहले ये बीच वाला बजटी बता दो मैं बता देती हूँ आप जाईए इदर अजीमगड वाड नमबर 18 निरानिया पूरा आपको वहाँ सबूत मिल जाएगा और उदर नई बादी में जहां सडके बनी है वहाँ पे अब से पहले नीचे जा चुकी है कली मैं वाड नमबर 27 में गई हूँ आप उसके अंदर देखो इन्होंने क्या किया है सडके बनाई है उसके नीचे मीटर मीटर का भी मुद्धा मैंने उठाया था ट्रांसमीटर बिल्कुल इतना नीचे कि हर बच्चे का हाथ लग जाता है वहाँ पे उस वाड के अंदर आप जाके खुद देखे वहाँ पे कोई सडके नी बनी हुई सडके बनाना कोई विकास नहीं होता आप रोजगार तो दें हो हुँ मिन आप जा सबस्ट होगाँ जा अपन पता है अब और दाकी महोल है सारे जान देने कि अबोगे की महोल चल दो बता है सब न jeśli भूल नी सकते ना ही बूल लाँगे क्योंकि इसी की सिरी डार है तो आनू क्यों नहीं बोल रे कोई डारनी किसे के समदा बड़ी अच्छी पार्टी दनाला सी जुड़ेयां पार्टी जनता पार्टी सिर्फ जनता लई है जनता दे फाइदे लई है जनता नुलाब बचावन लई है गुंडे आयो एने तुसी प्लीज अंदर बैठो साध्य अंदर कोई डार नहीं सी बाहर जान दा बिल्कुल किसान दी बेटियां और शुरू तो ही अपनी जनम पुमिनाल मेरी मतलब मैं किसान नी दे वे चीज़ सारा अपना बच्पन गुजा रहे है और बड़े किसान मेरे सब किसान ने लेकिन किसान दनाते गुंडे सी और असी गड़ी दी वेच बैठे सी देखो तुसी एक सवाल कीता सी कि राशन खराब हो गया किस दे वज़ा करके हो राशन खराब और राशन जी अंदर बिल्कुल बंद रहे हैं उन्हों बाहर नहीं कड़े हैं कि नहीं भी मिला है और वो खुद अपने घर के घर का दर्वाजा ऐसे बंद रहता था कि हवा भी नहीं जा सकती करोना काल के दोरान और हम उनके पड़ोसी हैं उनके पड़ोसी इस बात का सबूता है घर के साथ पहना नूशरम आनी चाहिए ए अपनिया सारीयां पहना ने एना नू लोगान दासरे ने वही तुस्षी साथे नाल चलो आसी तहुनु तेनर जार पैंशन दोंगे और पैंशन लोगां यह पंदरा बंद रहाए और जुट मेरी गाल सुनो और जूट बोल रहे ना लोकान बैकार एने एक मिनित कॉंग्रेस ने विक्यास पैंशन दावा गे उन पंजी जर्हे सी जहरे से जानने में अगर यह रहने हैं नहीं हुंची नियू और किया साथ जार लेट। नियू और किया साथ जार लेट। नियू और किया साथ जार लड़ना जान दे नियू और किया साथ जार लेट। नियू और किया साथ जार लेट। मतलब यंग है ठीक है किसे नूवी नौकरी नहीं मिली किसे नूवी तो करका रोजगार देना की नहीं सी कांग्रेस सरकार नहीं देना सी उनना दी सरकार सी ते बीजेपी वाली लेटीज खुल के क्यों नहीं बोल रही है एसे करके नहीं बोल रही है क्योंकि जदो पूरे इंडिया की इस्ट्री निकालो किसी में बता की गया लागी दिखाएं पानी गंदा छटकांदा बुरा हाल इतनी अबोर तकलीफ में था और इतनी अच्छी जीत हुई हमें एमसी के इलेक्शन में तो यह उनकी बोखलाहट है जिसकी वज़े से वह ऐसे लगा रहे है कि और तो साथ जाती हुई और तो के साथ हाता बाई है कुछ भी ऐसा बोल रहे है इनके पास कोई मुद्दा नही है इनके पास इल्जाम के इलावा कुछ भी नहीं है हमारे पास जी रिपोर्ट कार्ड है काम बोलता है हम लिखके लाए है हम डंके की चोट पे बोलते हैं इसमें से कोई कुछ भी चैलेंज करे कि हमने यह काम नहीं किया यह इतने रुपे नहीं लगाए साथ हमारा काम बोल जो कि ये बोर्ड रहे हैं कि अजीमगड में जाके देखो हम सभी अजीमगड से हैं अजीमगड में जाके हमारे साथ को ये कैसी जगा दिखा दे जो वो नर्क की जैसे पड़ी है अभी काम चल रहा है मैं एक हाथ से ताली बजने से कुछ नहीं होता अभी काम चल रहा है काम दिरे-दिरे चलत के जाएगा तब ही कंप्लीट होएगा और जो की यह काम कर नहीं केला सदकों का विकास नहीं है उन्हों ने केलन एक लाइबरेडी भी हमें दिया है जो गृपों के बच्चे हों नहीं कर सकते हैं और जो कि इन्हों ने कांगरेस विकास नामते जो वाटर वक्सी जगह वेज़ी तीगी पवानी कोटन मेल वेज़ी दितीगी विकास नामते है थी कि काम जी सारे साधे जो बच्चे पर बोर दे पंजाब दे जो फॉरंच जा रहे ने एक अन्ना जिम्मेवार कोन है सरकार नो पुछा जब रोजगार खतम का कर रहे सी होते हैं कि ओथे एफ जी कोई गली नहीं है जित्ते विकास नामते हैं देखो जी बोलने से कुछ नहीं होता आप लोग कैमरामेन आपके साथ हैं मैं आपको वो एरिया पूरा दिखा सकती हूं अगर इतना कॉन्फिडेंस से बोल रही हूं तो मैंने वो एरिया द दाएक को ले किसे ऊदिकोले प्रशासन को अुले गए भी साढ़ी सानी राशन दो तो इसनाईशन कञते नहीं है तो परचा है 30 साल वो कांग्रेस के साथ जुड़े हुए थे और जब उन्होंने कांग्रेस से कुछ नहीं मिला तो वो अकाली दल के अंदर आये तो उन्हों परचा कर दिया उनके घर में आग लगाई गई और सब कुछ कर दिया उनके खुद मंजूर है उनको बुला देते और उ तुसी कि में कमजोर पहे अगर परचे हो रहे तो तुसी आवाज क्यों नहीं बुलंद की देखो जी हम अवाज बुलंद हम लोगा बोहर से डॉक्ट साब पहली बारी कैंडिडेट यहां पर उत रहे हैं पहले यह सीट हमेशा बीजेपी के पास ठीक है अब जब से किसानो के तहत यह कटबंदन तूट है डॉक्ट साब को यहां उतारा गया है जबसे डॉक्ट साब यहां पे आया है आप हर थाने के अंदर जाके पूछो एक जूटा परचा तक दर्ज नहीं हुआ तो हम अपनी तरफ से पूरा उठा रहे हैं और हम और यह कह रहे हैं ना कि यह ल गुटके की जूटी कसम खाके इन्होंने बोला कि हम घरगर नौकरी देंगे कहां हैं वो नौकरियां आप इंद्रानगरी जाके पूछो हर बंदा हर बच्चा नशे के अंदर है इन्होंने नशे को इतना पड़ा है कि नशा जो आया हो तो अकाली दल दी सरकार सी रोक्या ने गया उस तो बाद कॉंग्रस ते इलजाम लग देने क्यों ना ने कोई भी आके बंदा देख ले वहाँ पे स्कूट्री पे नशा भी कर रहा है स्कूट्री की डिग्गी में बोटलें डाल दाल कि लिए फ़ाड़ी सरकार ने दावा किता सी वो बीजेपी के बंदे हैं हमारे उदर आ रहे हैं वो हमारे बंदे नहीं नहीं हैं बीजेपी की यह सारे प्रावी जड़े थासी जाने ने एना नो शरम आनी चाहिए दिये एना यह मामा बैना वी अथे बैठीया ने सारा बीजेपी सरकारा ने गंदिया सरकारा ने नशा फिलाया इनके जो बशिंदे छोड़े हुए हो बेशते आके हमारे नहीं बेशते हम लोग नहीं बेशते हैं जो बेशते हैं इनको पूछो जिन्हों ने विदायक बीजे पीदा सी पर सरकार कॉंगरस दी सी था नू लगदा नी के कैप्टन ने जो वादा कीता सी वफा करना चाहिए क्या मेरी बास सुनों विदाय की पावर नहीं है वो रोक नहीं सकते थे उनका उनको शेहर का नुमाइंदा बनाया गया था संदीब जाकर जी ने और आधे चरे आदे हससा लागए और आज जेवे यह थे बैठी है कदी नी बैठी है संदीब जाकर जी सौच लूँ सलाम संदीब कन देने अनी वही बोस्ट कोई निविच न भाधिए निए नहीं आ captiveящ फॉल ना लेकिन एंदे जिम्मेवर असी निया मुझूदा सरकार है जो एथे दे लोग ने जाम लगा रहे हैं आसी रोक दे हैं कि असी वीडियो बेचांगे जिते उनना रजीव नगर चले जो तुसी इंदरा नगरी चले जो पांचे पी टिबा चले जो उत तुद पहना तानु दसन सब्सक्राइब करने जिते जिते वीडियो पारे से लोग तंटर है जिते विडायक बीज़े पीता है थो तुसी कहारे वोट्ट पुलिस वाले पारे तुसी एथे जिए पहना एंसी एलेक्शन लडे ने जिनुमार काम हुए है क्योंकि मैं पिछले साल केंडिएट उठी आप बताओ क्या हुआ बहुत तक्का है बहुत तक्का है जैसे हम जासे जाते वीजेपी के बंदे तकड़ी वाड़े और देखो मैं इलेक्शन लड़िया है मेरे सिरफ जड़े उन्हाने अंदर बंदे खड़े हों दिते ओ सिरफ पांज या साथ और कांग्रेस ते पुलिस आप देखो यह कह रहे हैं हमने हर घर में रोजगार दिया है तो कॉंग्रेस सरकार से पूछने वाला है कि अगर आपने अबोहर में घर घर में रोजगार दिया है तो आपके लोग यहां से मडलोट और गंगा नगर क्यों नौकरी करने जाए पर अकाली दल ने सुखबीर सिंग बादल ने अलान कीते है कि भी तोड़ा कार्ट बना दांगे विदेश पढ़की आयो वो कहरे किसी हमने विदेश जाने के लिए नहीं बोला उने उनका देश है उनकी हमारे लिए सारे लोग एक जैसे है जो लोग हम सिरफ कार्ट बनाने की बात करें क्योंकि यहां पर आपको भी पता है आप कैनेडा जैसे जाके देखिए आप उसे वहां मीनी पंजाब बोलते हैं किस मपपाबला इस वार किस नल है हमारा शरह आम कॉंग्रेस के साथ है संदीब जॉकर जी के साथ मौजूदा विदाय कि उन्हानल तुसी अपना मुझेडा मुखाबला इनी महसूस कर रहे हैं हम सिर्यसली नहीं कर रहे हैं बिल्कुल जी तो अनु पुछी हो कह रहें कि मुकाबला ते कॉंगरस दा ते अकाली दल दाया ते बीजेपी किते हैं फिर नहीं मैडम साड़े परदानमंतरी आ रहे है गालत होंता है जरूरत ही नहीं है जी सारे शेयर नू बता है और असी जो डोट डोर जा रहे है न केंद सारी जनता और जनतने खुश है कई मोदी सरकार मुदी खुद आरे ने और पार्टे इंद यह जनता पार्टी आरं से खॉशनावाब न करानि कोछिनो आए नियू आधा और पार्टी लेने कोछेने काम निसानों प्रके पहरां मुछे पर विक्टे सबस्क्राइब लाई सभटन करें दिए रहे इस में लगा रोगा सभाराइब चफित को थे सनुब बनाया का इब में out ऑsters और ने sevent dog आप मसा बसे इना चाहिए तुस्वार संधीब जी ने即ि ने बिना किसी ऊद्धे V olur और His कर दे अमिद है कि ये नहीं हुए AH और posed jog जी नैं बिना किसी कहई रिख का इनना कम कि आ क्षट fellow शुट गया खराब हो गया जे यक दो तो चीज़ां रह भी गईया तो तुसी यह नहीं कह सकते के विकास नहीं होया जैसी परसेंट काम हो गया ते काम होया ही मंदें आपा इसे परदान मंत्री नो हबोवरा ले हल्केच आना पे गया एक सवाल है कि इस एक एक मिल्हां जुनों सुनीय जाकर केंड़े कि इसलेई नहीं नहीं ने बनाया इसलेई निन मैं नुचुनीय कूंड नुचुनय क्यूं क्यूं कि मैं हिंदू हुआ ते एचिस घ्री बैल्ट ह जादा तरह थी हिंदू है उन्हाद लिड़ाई ब्यान है कि कॉंग्रेस पे सवाल खड़े कर दें पर उन्हाद पती जैने काम किता प्रदान मंतरी ने बहुत चाहना पह गया आए कि नहीं कर दें कि कोई परदान मंतरी आया बहुत आखरी सवाल है कि इस हल के दा सब तो वड़ा मसला केड़ा है तो तो फिर वड़ा मसला रिड़ा हाल किता जाएका देखे जी मसला जो हल वैसे तो सारे हो चुके हैं विकास हर तरफ से हो रहा है कोई भी वर्ग अंच हुआ नहीं है चाहे आप खेलों में ले लो जो करोगे तुसी जो करेंगे जो हमारे रोजगार का है उसका मसला जरूर हल होएगा पढ़ाई का है जो शिक्षा चल रहे है लिडार जरूर हैं चाहे है किहारी कि कॉंग्रेस ने दावा कीता सी किरें कि 5 साल दे वच जड़ा ०ॉजगार दे जाएगा पर वजय भी कह रहे हैं कि रुजगार द्मा की अगले 5 साल दे वच अकाली दलू जे पूछी है केड़ा मसला है ठोड़ा जड़े तुस् выпуск गहो देंगे रोजगार देंगे तो पिछले पांच साल और पिछले साथ साल से कांग्रेस कुल जनता फैसला करेगी उसदा दस मार्चनू कह रहे ने कि पहला ते कदे आए नहीं परदानमंत्री उन्हा बोर आरे ने तुसी यह देखो साथ दे शहर असे किन्ने सोबागे दिगाले कि आज तक कोई परदानमंत्री उन्हें छोटे शेर्च नहीं आया वेगा और उन्हा था बहुत अच्छा डिसीजन है और ऐस वस्ते आरे ने परदानमंत्री आप और वियांगे ते असी थौन वेथे ने ते मसले दिखाई ने महलामा दी जुबानी के की की मसले ने इल्जाम जड़े लाए जारे ने मसले जड़ें खड़े कीते जारे ने ते परदानमंत्री ऐसे शयर दे वे चोना ने और याथी रैली है हाला कि जनता दा फ्यासला की होएगा ये 10 मार्च रूपता लगेगा